नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the Indian Economist में। तो 31 अक्टूबर को हर साल अभी जो है Ekta Diwas मनाया जाता है, जिसको हम नेशनल यूनिटी डे भी बोलते हैं। तो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, वो वन फोर्टी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी जो है वो मनाने के लिए अभी चले गए हैं Gujarat. तो वहाँ पर कुछ प्रोजेक्ट्स का भी वो वहाँ पर विमोचन करेंगे। तो Kevadia एक जगह है, ओके, जहाँ पर वो स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है वो स्थित है, तो वहाँ पर कुछ इनाग्रेशंस वगैरह वो करेंगे। तो अच्छे से डिस्कस करते हैं क्या इंपॉर्टेंस है। ओके, तो बात करते हैं Kevadia कौन सी जगह है। Kevadia जहाँ पर स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है स्थित है साबरमती रिवर के रिवर फ्रंट के बिल्कुल सामने। ओके, तो यहाँ पर एक जो है एकता क्रूज सर्विस शुरू की जाने वाली है। ओके, तो ये जो है इसका व्यू देख सकते हैं, स्टैचू ऑफ यूनिटी देख सकते हैं। इस, जो एक फेरी बोट चलाई जाएगी, ठीक है, इस एकता क्रूज के नाम पर एक फेरी बोट होगी जिसमें जो है 200 पैसेंजर जो है एक टाइम पे जो है सवार होके डिस्टेंस जो है कवर कर सकते हैं श्रेष्ठ भारत भवन से लेके स्टैचू ऑफ यूनिटी तक। तो 6 किलोमीटर तक का ये डिस्टेंस है और 40 मिनट की ये राइड है। ओके, तो यहाँ से भी टूरिज्म बढ़ेगा। ओके, टूरिज्म से रेवेन्यू सरकार के पास आना शुरू होगा। तो यहाँ पर एक स्पेशली एक ब्रिज बनाया गया जिसका नाम है गोरा ब्रिज। वो इसलिए बनाया गया कि फेरी सर्विस जो है उसमें उसको आसानी हो यहाँ पर आने जाने के लिए स्टैचू ऑफ यूनिटी से श्रेष्ठ भारत भवन तक। तो यहाँ पर बोटिंग चैनल भी बनाए गए हैं बोटिंग सर्विसेज को प्रोवाइड करने के लिए टूरिस्ट टूरिस्ट के लिए खास तौर पे। तो स्टैचू ऑफ यूनिटी के लिए काफ़ी खर्चा सरकार का हुआ था, 3000 करोड़ के आसपास की राशि लग गई थी। सरकार अब चाह रही है कि टूरिज्म को और उसके आसपास एरियाज में बढ़ाया जाए। अच्छी अप्रोच है, टूरिज्म से काफ़ी जो है इनकम जनरेट होती है सरकार की भी और लोगों की भी। तो आने वाले समय में और बढ़िया तरीके से आगे बढ़ेगा, क्योंकि जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है वर्ल्ड लार्जेस्ट जो स्टैचू है उसको अभी माना गया है हाइट के हिसाब से। और आगे जो इंपॉर्टेंट यहाँ पर इनॉग्रेशन होगी वो है एकता मॉल। ओके, यहाँ पर जो मॉल होगा ना, तो इस इसमें इंडिया के अलग अलग स्टेट्स से जो हैंडीक्राफ्ट्स के जो ट्रेडिशनल आइटम्स निकल के आती हैं उनकी एग्जीबिशन होगी, डाइवर्स रेंज की जो एग्जीबिशन होगी जो सिंबलाइज करेंगी इंडिया की यूनिटी को, उसकी डाइवर्सिटी को। ओके, तो ये जो पूरा का पूरा एरिया होगा पैंतीस हजार स्क्वायर फीट के एरिया में ये फैला होगा। तो यहाँ पर मॉल के अंदर ट्वेंटी एम्पोरिया होंगे जो हर एक स्पेसिफिक स्टेट को जो रिप्रेजेंट करेंगे इंडिया की। ओके, और साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट है चिल्ड्रन न्यूट्रिशन बैंक। तो इसका ये आंसर राइटिंग में आप मेंस में इसका आंसर लिख सकते हो, children children nutrition park, park sorry bank नहीं पार्क। तो ये वर्ल्ड की first ever ever technology driven nutritional park है। चिल्ड्रंस को यहाँ पर अवेयरनेस प्रोवाइड की जाएगी अलग अलग थीम्स के तहत। तो एक न्यूट्री ट्रेन यहाँ पर चलाई जाएगी, वहां पर थोड़े थीम बेस्ड स्टेशन होंगे, फॉर एग्जाम्पल फल सखा, फल शाखा ग्राम, ओके, पायोनगारी, अन्नपूर्णा, पोषमपुरम, स्वस्थ भारतम। तो ऐसी स्टेशंस होंगे जहां पर ट्रेन रुकेगी। एक तरह के बच्चों को मैसेज जाएगा कि न्यूट्रिशन कितना इंपॉर्टेंट है डाइट में। ओके, तो अभी जैसे पिछले हफ़्ते रिपोर्ट आई है ग्लोबल हंगर इंडेक्स की तो भारत की रैंकिंग देखो नाइन्टी फोर्थ तक पहुँच गया है। तो पाकिस्तान और बांग्लादेश, उनकी रैंकिंग बेहतर हो गई है भारत से। तो यहाँ पर हमें अपने बच्चों को न्यूट्रिशनल डाइट प्रोवाइड करनी होगी। अंडर न्यूट्रिशन जो है बच्चे जा रहे हैं और चाइल्ड वेस्टिंग बढ़ती जा रही है, चाइल्ड स्टंटिंग बढ़ती जा रही है, ओके। तो चाइल्ड मोर्टेलिटी भी बढ़ती जा रही है। पाँच साल की कम उम्र के बच्चे अगर अंडर न्यूट्रिशन नहीं सबसे मिल रहा तो वो खत्म हो जा रहे हैं, डेड हो जा रहे हैं। तो इसके ऊपर अलग से मेरी वीडियो है, ओके, ग्लोबल हंगर इंडेक्स की, ओके। तो आप इसी चैनल में आप इसकी वीडियोस की लिस्ट में जाना तो वहाँ पर आपको ग्लोबल हंगर इंडेक्स के ऊपर वीडियो मिल जाएगा। आप उसको अच्छे से देखिए, अच्छे से समझिए कि कैसे ग्लोबल हंगर इंडेक्स को मेजर किया जाता है और इंडिया का रैंक नाइन्टी फोर्थ क्यों आया है, ओके। और क्या क्या पैरामीटर्स वहाँ पर देखे जाते हैं, सबको मैंने यहाँ पर अच्छे से डिस्कस किया, आप उसको अच्छे से देखिए, समझिए, ओके। तो यहाँ पर साथ ही साथ न्यूट्रिशनल अवेयरनेस को और बढ़ाने के लिए जो है यहाँ पर एजु एजुकेटमेंट एक्टिविटीज की जाएँगी, like mirror maze, five D virtual reality theatre बनाया जाएगा, ऑगमेंटेड रियलिटी गेम्स होंगी, ताकि बच्चों को ना अवेयरनेस किसी ना किसी तरीके से पहुँचे, न्यूट्रिशन कितना इंपॉर्टेंट है डाइट में, और बच्चों के पेरेंट्स को भी अवेयरनेस हो, ओके। और आगे बात करें आरंभ 2020 की, तो इसका भी यहाँ पर जो है शिलान्यास करेंगे। तो ये होता क्या है इनिशिएटिव, ये स्पेशली जो ऑल इंडिया सर्विस के जो ग्रुप ए जो सेंट्रल सर्विस के जो ऑफिसर्स होते हैं या फॉरेन सर्विस के जो ऑफिसर्स होते हैं, तो उनको जो जो मतलब प्रोबेशनरी पीरियड पे, मतलब प्रोबेशनरी मतलब शुरुआत हुई जिनकी अभी ट्रेनिंग से बाहर आए हैं, तो वहाँ पर एक तरह का यहाँ पर कॉमन फाउंडेशन कोर्स होता है, जहाँ पर उनको गवर्नमेंट के अलग अलग डिपार्टमेंट से, सर्विसेज से, मतलब कैसे अपना कैरियर, स्टार्टिंग कैरियर में कैसे काम करना है ऐसे सिविल सर्वेंट, तो इन चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया जाता है, ट्रेनिंग दी जाती है आरंभ 2020, ओके। तो यहाँ पर कोशिश यही होती है कि सिविल सर्वेंट्स को जो है कैपेबल बनाया जाए, ये अपने देश को आगे लेके जाना है, अलग अलग डिपार्टमेंट्स को कैसे लीड करना है, अलग अलग फील्ड्स में कैसे आपने अपनी लीडरशिप दिखानी है। और जो थीम है इसको याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आरंभ 2020 का थीम है governance in India at the rate 100, okay. तो ये इसका थीम है। इसके अलग से तीन और सब थीम्स हैं, एक भारत, आत्मनिर्भर भारत और नवीन भारत, ओके। एक भारत श्रेष्ठ भारत मतलब कल्चरल डाइवर्सिटी को हमने प्रमोट करना है इकोनॉमिक डाइवर्सिटी के साथ साथ, और आत्मनिर्भर भारत एनर्जी सेक्टर हो, health sector, building large system, उसको हमने ज्यादा से ज्यादा प्रमोट करना है आने वाले समय में। नवीन भारत रिसर्च एंड इनोवेशन को एजुकेशन में, इंडस्ट्री में और एडमिनिस्ट्रेशन में, एडमिनिस्ट्रेशन में प्रमोट करना है। तो एजुकेशन के लिए सरकार अटल इनोवेशन मिशन चला रही है, ओके। इंडस्ट्रीज के लिए भी, एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भी सरकार वेरियस स्कीम्स लेकर आती है। और आखिर में बात करते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के बारे में। तो यहाँ पर उनका जन्म हुआ था इकतीस अक्टूबर 1875 को। तो उनको सरदार पटेल से नाम से जाना जाता था। पहले डिप्टी Prime Minister थे इंडिया के, पहले होम मिनिस्टर थे, इंडियन बैरिस्टर रहे हैं और सीनियर लीडर रहे हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के। बहुत ही और बहुत ही अहम रोल रहा है भारत की यूनिटी में। तो बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स को इन्होंने आपस में जोड़कर भारत को एक भारत बनाया है, तो इनका बहुत अहम योगदान है, ओके। तो इनको हमेशा सराहा जाता है, आयरन मैन ऑफ इंडिया भी बोलते हैं इनको, ओके।
और और भी बहुत सारे नाम इनको दिए जाते हैं। तो उनका जन्म हुआ था नाडिया डिस्ट्रिक्ट में, डिस्ट्रिक्ट खेड़ा में, तो Gujarat में पड़ता है। ओके, सक्सेसफुल लॉयर थे, लॉयर थे अपने टाइम पे। बहुत सारे आंदोलनों में इन्होंने पार्टिसिपेट किया, जैसे Kheda, Borsad, Bardoli, okay, non violent, civil disobedience, इसके बाद जो क्विट इंडिया मूवमेंट, सब में इन्होंने पार्टिसिपेट किया और अपना अपना अच्छा रोल अदा किया है। और फोर्टी नाइन्थ जो है प्रेसिडेंट रहे हैं आईएनसी के। और पार्टी के लिए इन्होंने इलेक्शंस भी ऑर्गेनाइज किए 1934 में और 1937 में। और 1917 में सबसे पहले ये इलेक्शन जीते थे for the post of sanitation commissioner of Ahmedabad. So I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा है, तो कृपया चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो लेक्चर सुनने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।